नमस्कार, Safe India में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। बहुत दिनों बाद आए हैं। आज देखिए कुछ अपडेट्स के बारे में हम लोग बात करेंगे और कुछ आइडियाज़ के बारे में बात करेंगे, क्योंकि आप लोग भी जानते हैं कि अप्रैल के बाद से, एक अप्रैल से कितने मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। आप लोगों को पता ही होगा कि इकतीस मार्च से बोला गया था कि एल वन डिवाइस लॉन्च, मतलब कि बिना एल वन डिवाइस का काम नहीं कर सकते हैं, लेकिन उसका डेट जो है बढ़ा दिया गया है। आपका तीस या इकतीस जून हो गया है, तीस जून या इकतीस जो भी महीना होगा वो हो गया। उसके बाद से जो है आपका ये छोटा वाला डिवाइस है वो काम नहीं करेगा। देखिए प्रॉब्लम्स बहुत सारी हैं। I P S अगर हम लोग कर रहे हैं, हमारे जैसे, हम आप जैसे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो I P S पे आधारित हैं, I P S कर रहे हैं, I P S करके अपना घर परिवार चला रहे हैं। तो इसमें क्या है कि इसका कोई भरोसा नहीं है। अगर आप सोच रहे होंगे कि लॉन्ग टर्म में चलेगा तो भैया आप गलत सोच रहे हैं, कुछ भी हो सकता है। हम हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोल सकते, लेकिन कुछ भी हो सकता है। इन हालातों को देखते हुए मुझे बोलना पड़ रहा है। एक अप्रैल से आप लोग आप लोगों को मैं प्रॉब्लम गिनाऊँ प्रॉब्लम गिनाऊँ देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का आप निकासी करके देखिए, किसी कस्टमर का दस हज़ार नहीं निकल रहा है, दस हज़ार से पचास रुपये कम निकालिएगा तो निकल जाएगा। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का महीने में पाँच हज़ार हो गया, आप एक बार में निकालिए या चार बार में निकालिए, निकलेगा पाँच ही हज़ार। Bank of India bank of India का क्या है, अगर आप एक आईडी यूज़ कर रहे हैं तो आप महीने में एक ही बार निकाल सकते हैं बैंक ऑफ इंडिया का। दूसरा बार निकालने के लिए वो तो अलाउ करता है दो बार, और दस दस हज़ार बीस हज़ार अलाउ करता है, लेकिन दूसरी आईडी आपको चाहिए उसके लिए अगर आपको बैंक ऑफ इंडिया का दोबारा ट्रांजैक्शन करना है तो। बैंक ऑफ बड़ौदा का तो पूछिए ही मत, हाल फिलहाल में किसी किसी का तो निकल जा रहा है, लेकिन बहुतों का नहीं निकल रहा है। इस बीच देखिए, अगर आप केवल I P S कर रहे हैं तो प्लीज़ आप उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट कीजिए, अपने शॉप में इम्प्रूवमेंट कीजिए और केवल I P S के भरोसे ना रहिए। ये Safe India का कहना है, मेरा कहना है, क्योंकि अगर एक पे ही हम लोग आधारित रहेंगे तो ये कभी भी धोखा दे सकता है, क्योंकि दुनिया ही वो है। ठीक, आप लोग देख सकते हैं कि N P N P C I के गाइडलाइन है, post of India post payment bank का अगर आप निकासी करने जाइएगा तो प्रत्येक ट्रांजैक्शन वो लगभग चौबीस रुपये काट लेता है। चौबीस रुपया कम नहीं होता है। एक बार फ्री महीने में दे रहा है, उसके बाद प्रत्येक transaction twenty four rupees cut करना कस्टमर के लिए और I P S चालकों के लिए बहुत बड़ी चुनौती है। यहाँ पे वो थोड़ा लड़ाई टाइप का माहौल बन जाता है। कस्टमर बोलता है कि क्या आपने वो काट चार्ज काट लिए आपने, तो यहाँ पे I P S चालक बोलता है कि नहीं हमने कहाँ काटा है, तो ये चौबीस रुपये क्यों काटा है। फिर उनको बताना पड़ता है कि ऐसी ऐसी बातें हैं।
बहुत सारी bank है जो इस टाइप का चार्जेस कटता है, कट करती हैं। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम, अगर आप टू एफ ए कीजिएगा, जो ऑथेंटिकेशन है आप कीजिएगा, तो प्रत्येक टू एफ ए पे जैसे अपना फिंगर लगाते हैं, तो पेनियर बाई अगर जो भी यूज़ करते होंगे, fino का तो अभी कोई यहाँ पे नहीं आया हुआ है, मैंने चेक किया है। पेनियर बाई, रोनेट और इस टाइप की कंपनियाँ जो भी हैं वो जो है अपना चार्ज लगा दी हैं। तो पेनियर बाई इकतीस जून तक शायद वो छूट दे के रखा हुआ है कि जब से जब तक कुछ रिटेलर्स उनके बन जाए, लेकिन वो फिर वह एक रुपये पच्चीस पैसे का पेनियर बाई चार्ज करने वाला है। आप अगर आ, किसी का भी पैसे निकासी कर रहे हैं, उसमें अपना फिंगर लगाते हैं, तब आपका जो है आ, एक रुपये पच्चीस पैसा जो है डिडक्ट किया जाएगा। चलिए ठीक है, मानते हैं ये यहाँ पे आप मिनी स्टेटमेंट अगर हर कस्टमर का निकालिएगा तो वहाँ से आप कमा लीजिएगा, ठीक है। एक रुपये या फिर जो भी मिलता है नब्बे पैसे पंचानवे पैसे वो आपको मिल जाएंगे, कट रहे हैं एक रुपये पच्चीस पैसे, ठीक है। लेकिन कस्टमर का जब आप मिनी स्टेटमेंट निकालिएगा, अगर बात करें हम India post payment payment bank जैसे बैंकों का, तो वो लगभग पाँच छः रुपया डिडक्ट करता है। ये भी आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। बहुत सारी bank हैं, कुछ bank ऐसी हैं जो कि ये मिनी स्टेटमेंट अगर आप ए पी एस से भी निकाल रहे हैं तो वो चार्जेस डिडक्ट करती हैं, और वो भी पाँच छः रुपये आपको दिया जाता है एक रुपये, ठीक। वो भी एक रुपये में आपका टी डी एस कटता है और पंचानवे पैसे शायद आपको मिलते हैं। एयरटेल पेमेंट्स बैंक के यूज़र होंगे तो उनको तो मिनी स्टेटमेंट पर भी एक भी रुपया नहीं मिलता है। देखिए मिला जुला कर बात यहाँ पे है, ए पी एस अगर चार्जेस हम लोगों से ले रहा है तो क्यों, मतलब आखिरकार क्यों? अगर N P C I यहाँ पे चार्ज लगाया हुआ है, कंपनियाँ चार्ज लगाई हुई हैं, तो आखिरकार क्यों ए पी एस चालक इतना कमा रहे हैं? क्या आपने चार्ज लेना अलाउ किया है क्या? ए पी एस जो भी चालक हैं, रिटेलर हैं, उनको आपने चार्ज लेना अलाउ किए हैं? कस्टमर से आप कस्टमर से बोलते हैं कि वो चार्ज आपका लगेगा एक हज़ार पे दस रुपये दे दीजिएगा अरे हमारे रिटेलर रिटेलरों को, ताकि वो भी कुछ कमा पाएँ। आप हमसे उल्टा चार्ज ले रहे हैं। एक तो आप दस हज़ार रुपये के निकासी पे नौ रुपये आठ रुपये इस टाइप से दे रहे हैं, उसमें से भी आपको एक रुपये डेढ़ रुपये चाहिए। मान लीजिए आपका सौ ट्रांजैक्शंस पर डे हो रहा है। बहुत सारे ऐसे रिटेलर हैं कि उनका तो बीस पच्चीस भी ट्रांजैक्शन मुश्किल हो जाता है, लेकिन मैं यहाँ पे बात करता हूँ उन रिटेलरों का जिनके पास सौ भी ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं और वो पैसे मान लीजिए कि नहीं ले रहे हैं कस्टमर से, वो इसी भरोसा है कि चलिए हमें कमीशन मिल जाएगा। एक एवरेज मान लेते हैं हम लोग, अगर यहाँ पे बात किया जाए एक हज़ार रुपये के ट्रांजैक्शन का और दस हज़ार रुपये के ट्रांजैक्शन का, तो यहाँ पे एवरेज अगर आप ट्रांजैक्शन का जोड़िएगा तो प्रत्येक ट्रांजैक्शन लगभग पाँच से छः रुपया पड़ेगा। तो अगर आप सौ ट्रांजैक्शंस पर डे कर रहे हैं, चार से तीन से चार लाख रुपए का निकासी आप पर डे कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको कमीशन पाँच लगभग चार सौ से पाँच सौ रुपये, पाँच सौ या फिर उससे थोड़ा सा ज़्यादा मिल सकता है। पाँच सौ रुपये अगर आप पर डे का सौ कस्टमरों को हैंडल कर रहे हैं, महीने का पंद्रह हज़ार रुपये आप कमाइएगा। संडे सट संडे अगर बंद करते हैं अपना शॉप तो फिर समझ लीजिए कि उसमें से भी कुछ डिडक्ट होगा, मतलब कि कम होगा। यहाँ पे आप चार लाख रुपए का अरेंजमेंट किए, इतना रिस्क लेकर के दुकान पे बैठे हुए हैं, उसके बाद से आपको महीने का कमाई कितना हो रहा है, बारह से पंद्रह हज़ार रुपये वो आपको कमीशंस दे रहे हैं। इतना भी नहीं हो पाएगा जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ, मैं ओवरऑल जो ओवरऑल जोड़ के बता रहा हूँ, लेकिन प्रैक्टिकली देखा जाए तो इतना भी नहीं है। उसी में एक रुपये कम और हो जाता है, एक रुपये डेढ़ रुपये कम और हो जाता है। तो अगर तीन से चार लाख रुपए का निकासी कर रहे हैं तो दस से ग्यारह हज़ार रुपये आपका कमीशन बनेगा, और जो ए पी एस कंपनियाँ आपको दे रही हैं। दस से ग्यारह हज़ार में हम लोग क्या कर पाएंगे, आप क्या कर पाइएगा, हम क्या कर पाएंगे। और तीन चार लाख जिस अमाउंट का मैंने बात किया ना निकासी का, वो बहुत बड़ा अमाउंट होता है, छोटा मोटा अमाउंट नहीं होता है। आ, आप आपका कोई कैश N P C I हर एक जगह ब्रांच खोल के नहीं रखा हुआ है कि वहाँ से आप जाइएगा एकदम से सटीक तरीके से कैश लीजिए और दुकान पे बैठ जाइए और काम करते रहिए, ऐसा नहीं है। अरेंजमेंट करना पड़ता है। तीन चार लाख रुपए निकासी करने के, के लिए अगर पर डे आपका निकासी है तो उसके लिए आपको पाँच से छः लाख सात लाख रुपए रखना पड़ता है। किसी किसी को दस दस लाख भी रखना पड़ता है। ऐसा ऐसा एरिया भी है कि आज पेमेंट कीजिए तो कल मिलेगा, या फिर सुबह पेमेंट किए तो शाम तक पेमेंट के लिए भटकता रहिए, वो पेमेंट अब अगले दिन यूज होगा। तो बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं। मैंने आपको कोई सॉल्यूशन इस वीडियो में नहीं दिया, कोई सॉल्यूशन इस वीडियो में नहीं दिया, बस हम आपसे एक दोस्त की तरह बात किए हैं और जो भी इस टाइप की प्रॉब्लम्स है वो शेयर किए हुए हैं। लेकिन मैं आप लोगों से इतना ही कहना चाहूँगा कि आप लोगों को अगर एक तरीके का सी एस पी मिल जाता है, अगर वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का हो, bank ऑफ इंडिया का हो, या फिर जो भी इस टाइप की बैंकें हैं, अगर उनका सी एस पी मिल जाता है तो आप लोग एक लेके रखिए, उससे ही काम कीजिए। उसमें आपको कमीशन भी अच्छा खासा मिल जाता है और अगर आप खाते खोलते हैं तो उनमें भी बेनिफिट्स हैं। तो आपसे मैं यही बोलूँगा कि अगर आप रिटेलर हैं एक, तो आप एक सी एस पी में कन्वर्ट कीजिए अपने आप को। आप सी एस पी बनिए, वहाँ पे खाता खोलना शुरू कीजिए। थोड़ा सा प्रेशर लीजिए अपने ऊपर, क्योंकि ए पी एस के भरोसे ज़्यादा दिन तक टिकने वाले नहीं हैं।
और जिन भी भाइयों के मन में ये होगा कि वो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का सी एस पी लेने के लिए अगर वो <laughs> उत्साहित होंगे तो मैं बोल दूं कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का सी एस पी लेने के लिए अपने ब्रांच पे जो है, जो भी आपका मेन ब्रांच होगा पोस्ट ऑफिस का आपके ज़िले में, वहाँ पे जा कर के कांटेक्ट कर लीजिएगा। ईजिली तरीके से मिल जाता है, कोई इसमें दौड़ भाग नहीं करना है। पाँच छः हज़ार रुपये आपका मुश्किल से खर्चा होता है। बाकी अगर कोई डोनेशन मांगे तो वीडियो दिखाइएगा मेरा, कुछ तो बेनिफिट होगा। और दूसरी बात मैं बोल रहा हूँ कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का सी एस पी लेने के बाद आप काम क्या कर सकते हैं, तो काम उसमें बस इतना ही है कि आपको कैश विड्रॉ नहीं दिया जाएगा, खाता से आप निकासी नहीं कर सकते हैं, खाता से आप डिपॉजिट नहीं कर सकते हैं, आपको ए ई पी एस से डिपॉजिट करना पड़ेगा, उसमें भी आपका तेईस चौबीस रुपये कटेगा। वो भी ब्रांच से बोला जाता है कि दो तीन महीने में रिफंड आ जाएगा, लेकिन कस्टमर उस समय आपसे ऐसे रहेंगे कि आखिरकार चार्ज कट क्यों रहा है, वो आपको तिरछी नज़र से देखेंगे कि आपने ही खाता खोला और आपने पैसे निकाले हैं तो चार्ज क्यों कट रहा है। तो आपको आधार के माध्यम से दस हज़ार ही पैसे आप उनका निकाल सकते हैं, दस हज़ार रुपये ही आप निकाल सकते हैं और खाता खोल सकते हैं। एक ये बेनिफिट है इसमें, और ज़्यादा कुछ नहीं है, बस बाकी जैसे आप यूज़ करते हैं वही है। फ्यूचर में चल के कुछ एक्स्ट्रा कर दे तो मान सकते हैं कि अच्छा है, लेकिन फ़िलहाल के लिए अच्छा नहीं है। अगर आपको लेना भी होगा तो इस टाइप से आप जा कर के ले लीजिएगा, बस इसमें इतना ही काम है। काम क्या है फिर से सुन लीजिए, खाता खोल सकते हैं, केवल और केवल खाता खोल सकते हैं, मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जो है आप आपको दिया जाएगा डी एम टी जो है उसमें चार्ज जो कटता है दस रुपये वो कटेगा ही कटेगा डी एम टी चार्ज, और ए ई पी एस कर सकते हैं। बस ये तीन काम याद रखिएगा। बाकी आपको इंश्योरेंस वगैरह का है तो इंश्योरेंस का तो आईडी एग्री मतलब कि इस समय जनरली मिल जाता है। तो इस ये वीडियो आप लोगों के लिए बस थोड़ा सा ये था, बहुत दिन हो गया था वीडियो बनाए हुए, सोचा कि आप लोगों के साथ कुछ बात किया जाए। इस वीडियो में बस इतना ही था, फिर मिलते हैं अगले किसी नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर कुछ स्पेशली तरीके से। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।